विक्रम चौक की ये लाइव फुटेज इस समय आप देख रहे हैं और यहाँ पर देखिए कि गाड़ी की जो नंबर प्लेट है उसे इस कैमरे के जूम ऑप्शन के जरिए विजिबल किया गया है और जो भी ऑफेंस यहाँ पर होता है उसकी चलानिंग जो है वो की जाती है। बाकायदा अगर आप देख पाएंगे यहाँ पर तो देखिए ये पूरा जेब्रा क्रॉसिंग है और ये व्यक्ति जो है ये वायलेशन में है। ये गाड़ियां अगर आप देखेंगे तो हर एक चीज़ इन कैमरास के जरिए विजिबल है, यानी कि अगर आप कोई विजिबल ऑफेंस करते हैं, ये जो कैमरास अब शहर में लगा दिए गए हैं ये आपकी गाड़ी की हर एक गतिविधि पर नज़र बनाए हुए हैं। सभी कैमरास एचडी कैमरास हैं, यानी कि आप किसी भी प्रकार से जो है वो वायलेशन करके जो है बच नहीं पाएंगे। यहाँ पर देखिए सामने जो स्क्रीन चल रही है कि गाड़ी की जो नंबर प्लेट है उसे दूर तक आप बड़ी ही आसानी के साथ देख सकते हैं। जो एक पूरा सेंटर आप देख रहे हैं, यहाँ पर इस समय ट्रैफिक कर्मी बैठे हुए हैं। इसी फुटेज के आधार पर यहाँ आप देखिए, अगर आप जम्मू की सड़कों पर अपनी गाड़ी चलाते हैं और बेखौफ होकर आप रेड सिग्नल को जंप करते हैं या फिर वायलेशन करते हैं तो ज़रा सावधान हो जाइएगा, क्योंकि अब जो कंट्रोल रूम है इंटीग्रेटेड इन वायलेशंस पर नज़र रखने के लिए वो पूरी तरह से तैयार हो चुका है। और बाकायदा ये जो स्क्रीन्स आप इस समय देख रहे हैं, इन स्क्रीन्स पर ये जो वीडियोस आपके सामने चल रही हैं, ये लाइव फुटेज इस समय इस कमांड कंट्रोल सेंटर में पहुंच रही है और यहाँ पर लाइव जो चालान है वो किए जा रहे हैं। ये सामने आप देखिए शहर के अलग-अलग लोकेशंस पर लगे हुए हाई डेफिनेशन सीसीटीवी कैमरास तमाम लाइव फुटेज यहाँ इस कंट्रोल रूम में पहुंचा रहे हैं। और दूसरी ओर जो स्क्रीन है, मैं एक बार अपने कैमरा पर्सन से कहूंगा कि वो आपको दिखाए। यहाँ इस तरफ देखिए कि कैसे जो गाड़ियों की नंबर प्लेट है उसे जूम करके वायलेशन आइडेंटिफाई करके उसकी चलानिंग की जा रही है। ये पूरा जो इंटीग्रेटेड सिस्टम है इस समय शहर की 14 अलग-अलग लोकेशंस हैं जहां पर ये सिस्टम इस समय काम कर रहा है। और देखिए आप कि कैसे गाड़ी की जो नंबर प्लेट है वो यहाँ पर चेक की जाती है और फिर जो चालान है वो भेज दिया जाता है। देखिए ये अलग-अलग लोकेशंस की है। विक्रम चौक की ये लाइव फुटेज इस समय आप देख रहे हैं। और यहाँ पर देखिए कि गाड़ी की जो नंबर प्लेट है उसे इस कैमरे के जूम ऑप्शन के जरिए विजिबल किया गया है और जो भी ऑफेंस यहाँ पर होता है उसकी चलानिंग जो है वो की जाती है। बाकायदा अगर आप देख पाएंगे यहाँ पर तो देखिए ये पूरा जेब्रा क्रॉसिंग है और ये व्यक्ति जो है ये वायलेशन में है। ये गाड़ियां अगर आप देखेंगे तो हर एक चीज़ इन कैमरास के जरिए विजिबल है, यानी कि अगर आप कोई विजिबल ऑफेंस करते हैं तो इन कैमरास के जरिए आपकी गाड़ी का जो चालान है वो हो जाएगा। तो बहुत ज़रूरी है इस समय कि आप जब भी सड़क पर अपनी गाड़ी लेकर निकलें तो ये आप ध्यान में रखें कि ट्रैफिक कर्मी आपको शायद नहीं देख रहा है, लेकिन ये जो कैमरास अब शहर में लगा दिए गए हैं, ये आपकी गाड़ी की हर एक गतिविधि पर नज़र बनाए हुए हैं। सभी कैमरास एच डी कैमरास है, यानी कि आप किसी भी प्रकार से जो है वो वायलेशन करके जो है बच नहीं पाएंगे। यहाँ पर देखिए सामने जो स्क्रीन चल रही है कि गाड़ी की जो नंबर प्लेट है उसे दूर तक आप बड़ी ही आसानी के साथ देख सकते हैं। और 14 ये लोकेशंस हैं जिन पर फिलहाल ये कैमरास काम कर रहे हैं और यही फुटेज यहाँ पर अगर आप देखेंगे जो ऑफिशियल्स पर्सनल कंप्यूटर पर बैठे हैं उन्हें यहाँ पर ये फुटेज मिलती है और फिर इस फुटेज को एनालाइज किया जाता है। और ये जो एक पूरा सेंटर आप देख रहे हैं, यहाँ पर इस समय ट्रैफिक कर्मी बैठे हुए हैं। इसी फुटेज के आधार पर यहाँ आप देखिए कि कैसे गाड़ी की जो स्टिल इमेज है वो बनाई जाती है। और ये देखिए इस गाड़ी का नंबर इस समय आपको दिख रहा होगा, ट्रैफिक कर्मी जो वायलेटर है उसकी गाड़ी का नंबर प्लेट जो है वो आइडेंटिफाई करता है और फिर ये नंबर प्लेट इस पैनल पर आती है और लाइव चालान जो है वो अब आपके सामने, ये देखिए चालान यहाँ पर जनरेट किया गया है और इस व्यक्ति को चालान भेज दिया गया है। यानी कि शहर में जो इंटेलिजेंट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम है वो पूरी तरह से एक्टिव है और ज़रूरत है कि आप भी इंटेलिजेंट हो जाए ताकि आपका चालान ना कटे। फिलहाल 14 लोकेशंस है जिसमें कि डोगरा चौक है, गुजर नगर चौक है, इंदिरा चौक है, लास्ट मोड़ गांधीनगर है, मेन स्टॉप गांधीनगर है, पनामा चौक है, आरबीआई टर्निंग है, आरएसपुरा एयरपोर्ट है, railway station in, railway station out, university gate, Valmiki Chowk, Zorawar Chowk और विक्रम चौक। तो फिलहाल की ये लोकेशंस हैं, लेकिन आप यहाँ पर देखिए कि ट्रैफिक कर्मी लगातार पूरी अटेंशन के साथ अपना काम कर रहे हैं ताकि कोई भी गाड़ी जो कि वायलेशन करती हो, यहाँ देखिए आप इस समय आपके सामने इस गाड़ी की जो स्टिल इमेज है वो निकाली गई है और बाकायदा इमेज के साथ जो चालान, यहाँ पर देखिए इन्होंने हेलमेट नहीं पहना है और कैमरा की मदद से इसकी नंबर प्लेट जो है वो यहाँ पर रीड आउट कर ली गई है और चालान जो है वो इस व्यक्ति को अब भेजा जाएगा। तो ये लाइव मैं आपको यहाँ से दिखा रहा हूँ कि कैसे ये integrated command and control centre काम करता है। सामने की जो कंप्यूटर स्क्रीन है, बिल्कुल देखिए पैरेलल उस स्क्रीन पर इस समय जो बड़ी स्क्रीन के विजुअल्स है वो आते हुए और इन्हीं विजुअल से स्टिल इमेज जो है वो बनाई जाती है और स्टिल इमेज के बाद जो चालान है वो लोगों को भेज दिए जाते हैं। और इसीलिए तमाम लोकेशंस पर जो कैमरास हैं वो पूरी तरह से फंक्शनल हो चुके हैं, यानी कि आप किसी भी प्रकार से वायलेशन अगर करते हैं तो कैमरे की नज़र से आप बच नहीं सकते हैं, क्योंकि शहर को पूरी तरह से इन कैमरास के ज़रिए अब देखा जा रहा है, मॉनिटरिंग हो रही है, क्योंकि जम्मू स्मार्ट हो चुका है और स्मार्ट हुए जम्मू में जो लोग हैं उनका स्मार्ट होना बहुत ज़रूरी है, अन्यथा आपके जो पैसे हैं वो चालान के माध्यम से ज़्यादा खर्च होंगे, क्योंकि अगर आप हर रोज़ वायलेशन करते हैं, जाहिर सी बात है आपको हर रोज़ चालान दिया जाएगा और अगर आप मल्टीपल वायलेशन करते हैं तो शायद आपकी गाड़ी को डिटेक्ट कर लिया जाएगा और उसके बाद कुछ और बड़ी कार्रवाई भी एक्सपेक्टेड है। तो लोकेशंस मैंने आपको बताई, लेकिन आप ये विजुअल्स देखिए और ये समझने की कोशिश करिए कि किसी भी प्रकार से अब ट्रैफिक वायलेशन होने के बाद आपका बचना संभव नहीं है। तो बेहतर यही होगा कि आप इन वायलेशंस को ना करें, ट्रैफिक नियमों का पालन करें, ताकि यहाँ इस कंट्रोल रूम में आपकी जो वीडियो है वो वायलेशन करते हुए ना पहुंचे और आपको यहां से कोई भी चालान ना भेजा जाए।
जी, ये इंटेलिजेंट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम जो है, ये हमारे जो अभी 14 जंक्शन पे इसको हमने लाइव किया है, तो जिसमें कि हमारी लास्ट वीक थोड़ी टेस्टिंग भी इस पे चल रही थी with the help of traffic department। तो अभी इस पे चलाने वगैरह भी उन्होंने शुरू कर दी है। तो अभी ऑपरेशनल है on the 14 junctions। Total scope में देखो 44 हमारी ट्रैफिक सिग्नल लोकेशंस हैं टोटल जो है, उनमें आप बोलेंगे तो जहाँ रेड लाइट्स हमारी हैं वो हैं 38 locations, 38 to 39 locations। बाकी लोकेशंस हैं नॉन रेड लाइट लोकेशंस हैं, जहाँ पर आपके रेड लाइट के चलानी ना होके जो आपके triple riding, no seat belt and all those things वो भी कैप्चर होंगे। तो 44 लोकेशंस का स्कोप है एज ऑफ now और ट्रैफिक मैनेजमेंट जो हमारे ट्रैफिक वायलेशन का, ये 24/7 इनका कैपेबिलिटी काम करने का, ये आपका वायलेशंस कैप्चर करके स्टोर कर लेते हैं अपने सिस्टम पे। तो अगर सपोज़ किसी को लाइव, अगर सपोज़ ट्रैफिक पुलिस चाहती है लाइव देखने के लिए, देन उनको अवेलेबल होना पड़ेगा, अदरवाइज़ हिस्टोरिकल डाटा स्टोर रहता है इस पर, जितना उन्होंने भी वायलेशन की है तो ये सारा डाटा यहाँ पर स्टोर रहता है, 24/7 चलते हैं।
किसी नंबर की
वो अलग है, वो नॉट बाइक की वो अलग है। हमारे पास चलान आते हैं, हम खाली जे करना चाहते हैं।
आप देखते रहिए Jammu Links News। नमस्कार।